Hello friends, welcome to our channel TechGuruji. तो आज जो वीडियो है उसके अंदर हम निष्ठा की जो 3.0 की एफएलएन की जो ट्रेनिंग है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर अभी तक पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। लिंक आप यहाँ देख रहे होंगे, इस लिंक पर जाके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ वीडियो के नीचे भी आपको यहाँ सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है, इस पर भी क्लिक करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल का जो आइकन है उस पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर लें ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच चुके हैं। तो देर ना करते हुए आज की जो वीडियो है उसे हम शुरू कर लेते हैं। तो आप देख रहे होंगे Nishtha 3.0 FLN training module number दो, दक्षता आधारित शिक्षा की ओर बढ़ना, प्रश्नोत्तरी। तो जैसे कि आपको पता है कि जो ट्रेनिंग चल रही है Nishtha 3.0 की, जो कि प्राइमरी टीचर्स और स्कूल हेड्स के लिए हैं, उसके लास्ट में आपसे एक प्रश्नोत्तरी पूछी जाती है जिसमें आपसे 20 सवाल पूछे जाते हैं। तो जो ट्रेनिंग है उसमें लगभग 40 सवालों के एक क्वेश्चंस का पूल बनाया गया है जिसमें से रेंडमली 20 क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। तो आज हम लगभग उन्हीं 40 सवालों को यहाँ पर डिस्कस करेंगे जिनमें से आपसे वो 20 सवाल पूछे जाते हैं। आशा है ये वीडियो आपको पसंद आएगी। तो वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही साथ वीडियो को शेयर भी कर दें अपने दोस्तों के साथ ताकि उन तक भी ये वीडियो पहुंच सके। तो आइए देर न करते हुए जो हमारी पहला सवाल है उसकी तरफ बढ़ लेते हैं। तो पहला सवाल अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे, प्रारंभिक बाल्यावस्था सामाजिक और भावनात्मक कौशल जिन्हें डैश भी कहा जाता है, सीखने के लिए विकास की महत्वपूर्ण अवधि है। तो इसके जो हम ऑप्शंस हैं वो देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है मानसिक स्वास्थ्य, दूसरा है सामाजिक स्वास्थ्य, तीसरा अंतर्वैयक्तिक स्वास्थ्य या चौथा शारीरिक स्वास्थ्य। तो इसका जो सही उत्तर है वो है मानसिक स्वास्थ्य। तो अगले सवाल की तरफ बढ़ लेते हैं। प्रश्न संख्या दो, एक दैनिक दिनचर्या में बच्चे के समग्र विकास के लिए तीन विकासात्मक लक्ष्य को संबोधित किया जाना चाहिए। तो वो इसके जो ऑप्शंस हैं वो देख लेते हैं। पहला है बेतरतीब ढंग से, दूसरा अकेले में, तीसरा एकीकृत तरीके में या चौथा पदानुक्रम में। तो जो इसका सही उत्तर है वो है एक एकीकृत तरीके में। अगले सवाल की तरफ बढ़ लेते हैं। जो तीसरा प्रश्न है वो है लक्ष्यों को डैश एक एफएलएन मिशन की प्रगति की निगरानी करने के रूप में परिभाषित किया गया है। तो ऑप्शंस, पहला ऑप्शन है अभिभावकों, दूसरा शिक्षकों, तीसरा राज्य पदाधिकारियों या चौथा विद्यार्थी। तो इसका जो सही उत्तर है वो है राज्य पदाधिकारियों।
तो अगला सवाल हम बढ़ लेते हैं। प्रश्न संख्या चार, दक्षता आधारित शिक्षा में आदर्श आकलन किया जाता है। तो इसके ऑप्शंस हैं, पहला वार्षिक आधार पर, दूसरा अर्धवार्षिक, तीसरा त्रैमासिक या चौथा पूरा वर्ष। तो इसका जो सही उत्तर है वो है पूरा वर्ष। तो दक्षता आधारित शिक्षा में जो आकलन है वो पूरे वर्ष किया जाता है। अगला प्रश्न है हमारा, गतिविधियों जैसे काटना, फाड़ना, चिपकाना, मोती पिरोना, पहेलियां जोड़ना, गीली मिट्टी, क्ले, बालू, पानी आदि से खेलने से होता है। तो इसके जो ऑप्शंस हैं वो है बड़ी मांसपेशियों का विकास, दूसरा स्थिरता, तीसरा संतुलन या चौथा सूक्ष्म मांसपेशियों का विकास। तो इसका जो सही उत्तर है वो है सूक्ष्म मांसपेशियों का विकास। हम अगले सवाल की तरफ बढ़ लेते हैं। प्रश्न संख्या छः, विशिष्ट कथन जिसमें ठीक ठीक वर्णन किए गए हैं कि एक छात्र मापने योग्य तरीके से क्या करने योग्य होगा कहलाते हैं। तो इसके ऑप्शंस हैं, पहला कौशल, दूसरा सीखने के प्रतिफल, तीसरा प्रवृत्ति या चौथा दक्षता। तो देख लेते हैं इसका सही उत्तर क्या है। इसका सही उत्तर है सीखने के प्रतिफल। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या सात, बच्चे बिना समझे सामान्य डिकोडिंग द्वारा यांत्रिक ढंग से पढ़ना सीखते हैं यदि उनका डैश सुनिश्चित ना हो। तो इसके ऑप्शंस हैं मौखिक भाषा आधार, मुद्रण अवधारणा, शब्द भंडार या चौथा अक्षर ज्ञान। तो इसका जो सही उत्तर है वो है मौखिक भाषा आधार। प्रश्न संख्या आठ, भावनाओं की अभिव्यक्ति और प्रबंधन तथा सकारात्मक और योगी संबंध स्थापित करने की योग्यता और परिवेश को खोजने और संलग्न होने की योग्यता एक हिस्सा है। तो इसका जो ऑप्शंस हैं वो है भाषा और साक्षरता विकास का, सामाजिक भावात्मक विकास, तीसरा शारीरिक और गत्यात्मक विकास का या चौथा सौंदर्य अनुभूति विकास का। तो जो इसका सही उत्तर है वो है सामाजिक भावात्मक विकास। प्रश्न संख्या नौ, राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद ने प्राथमिक स्तर में सीखने के प्रतिफल प्रत्येक कक्षा और विषय के लिए वर्ष डैश में विकसित किए गए। तो इसके ऑप्शंस हैं 2019, दूसरा 2017, तीसरा 2009 या चौथा 2020। तो इसका जो सही उत्तर है वो है 2017 में। प्रश्न संख्या दस, रचनावादी पद्धति में शिक्षक को डैश के रूप में देखा जाता है। तो रचनावादी पद्धति में जो शिक्षक है वो उसे किस रूप में देखा जाता है? इसके ऑप्शंस हैं प्रशिक्षक के तौर पर, दूसरा अवलोकनकर्ता, तीसरा सुगमकर्ता या चौथा कार्यकर्ता। तो इसके जो सही उत्तर है वो है सुगमकर्ता के रूप में। तो रचनावादी पद्धति में जो शिक्षक है वो एक फैसिलिटेटर या सुगमकर्ता के रूप में देखा जाता है। तो हम अगले जो प्रश्न संख्या ग्यारह है उस पर बढ़ लेते हैं। उससे पहले अगर अभी तक हमारा जो चैनल है उस आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो को लाइक नहीं किया है और शेयर नहीं किया है तो फटाफट कर दें ताकि अपने दोस्तों के साथ भी ये पहुंचा सकें। तो अगला प्रश्न है उस पर हम पढ़ लेते हैं। प्रश्न संख्या ग्यारह, बच्चे के सीखने की प्रगति का आकलन करने के लिए शिक्षकों और हितधारकों के मार्ग निर्देशन बिंदु हैं। तो इसके जो ऑप्शंस हैं वो हैं, पहला सीखने के प्रतिफल, दूसरा कौशल, तीसरा दक्षता या चौथा प्रवृत्ति। तो इसका जो सही उत्तर है वो है सीखने के प्रतिफल। प्रश्न संख्या बारह, दक्षता आधारित शिक्षा प्रणाली में आकलन का प्रयोग होता है। तो इसके जो ऑप्शंस हैं वो हैं विद्यार्थी को उत्तीर्ण अनुत्तीर्ण की श्रेणी में रखने के लिए, दूसरा विद्यार्थी के कार्यों को क्रमबद्ध करने के लिए, तीसरा विद्यार्थी को विजेता और हारने वाले के रूप में श्रेणीबद्ध करने के लिए, चौथा विद्यार्थियों शिक्षकों के लिए मार्ग निर्देशन साधन के रूप में। तो इसका जो सही उत्तर है वो है विद्यार्थियों शिक्षकों के लिए मार्ग निर्देशन साधन के रूप में। तो जो प्रश्न संख्या तेरह है उसकी तरफ बढ़ लेते हैं। तो प्रश्न संख्या तेरह है, दक्षता आधारित शिक्षा इस विचार पर आधारित है कि शिक्षार्थियों को अवधारणाओं और सिद्धांतों की गहरी समझ विकसित करने योग्य हो जाना चाहिए ताकि, इसके ऑप्शंस हैं विज्ञान को वास्तविक जीवन की स्थितियों में हस्तांतरित या प्रयोग कर सकें, दूसरा वह सैद्धांतिक ज्ञान प्राप्त करें, तीसरा वे परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त करें या चौथा व्यवहारिक ज्ञान प्राप्त करें। तो इसका जो सही उत्तर है वो है विज्ञान को वास्तविक जीवन की स्थितियों में हस्तांतरित या प्रयोग कर सकें। तो अगला जो प्रश्न है वो है प्रश्न संख्या चौदह, बुनियादी साक्षरता और संख्या ज्ञान की रूपरेखा को विभाजित किया गया है। तो इसके ऑप्शंस हैं, पहला तीन विकासात्मक लक्ष्यों में, दूसरा छह विकासात्मक लक्ष्यों में, तीसरा पाँच विकासात्मक लक्ष्य में या चौथा चार विकासात्मक लक्ष्यों में। तो इसका जो सही उत्तर है वो है तीन विकासात्मक लक्ष्यों में।
प्रश्न संख्या पंद्रह एफ एल एन फ्रेमवर्क में सीखने के प्रतिफल व्यवस्थित हैं। तो एफ एल एन फ्रेमवर्क में जो सीखने के प्रतिफल हैं वो किस तरीके से व्यवस्थित हैं, इसके ऑप्शंस हैं। पहला सर्पिलाकार, दूसरा आभासी रूप से, तीसरा बेतरतीब या चौथा पदानुक्रमित। तो इसके जो प्रतिफल हैं वो क्या है, सर्पिलाकार तरीके में व्यवस्थित हैं। तो इसका सही उत्तर है सर्पिलाकार। प्रश्न संख्या सोलह, विकासात्मक लक्ष्य तीन कक्षा तीन में निम्नलिखित विषयों की ओर प्रगति करता है। तो इसके जो ऑप्शंस हैं वो है विज्ञान और सामाजिक विज्ञान, दूसरा हिंदी और हिंदी, तीसरा गणित और पर्यावरण अध्ययन या चौथा खेल और क्रीड़ा। तो जो इसका सही उत्तर है वो है गणित और पर्यावरण अध्ययन। तो प्रश्न संख्या सत्रह की तरफ बढ़ते हैं। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के नियम तेईस ओब्लिक दो का संशोधन चिन्हित करता है कि, इसके ऑप्शंस हैं कक्षा तीन और पाँच में सार्वजनिक परीक्षा होनी चाहिए, दूसरा सभी राज्यों को कक्षावार विषय व सीखने के प्रतिफल तैयार करने चाहिए, तीसरा यदि बच्चा परीक्षा में अनुत्तीर्ण होता है तो उसे उसी कक्षा में रोका जा सकता है, या चौथा नो डिटेंशन पॉलिसी लागू की जानी चाहिए। तो इसका जो सही उत्तर है वो है सभी राज्यों को कक्षावार विषय व सीखने के प्रतिफल तैयार करने चाहिए। तो प्रश्न संख्या अठारह है, सीखने के प्रतिफल एक विशेष कक्षा और विषय के लिए प्रतिचिन्हित करते हैं। तो जो सीखने के प्रतिफल हैं वो विशेष कक्षा और विषय के लिए कैसे प्रतिचिन्हित करते हैं? तो इसके ऑप्शंस हैं पाठों को, दूसरा पाठ्य पुस्तकों को, तीसरा प्रयोगों को या चौथा पाठ्यचर्या को। तो इसका जो सही उत्तर है वो है पाठ्यचर्या को। प्रश्न संख्या उन्नीस, प्रतिफल आधारित पद्धति प्रदान नहीं करती। तो इनमें से जो ऑप्शंस हैं इनमें से प्रतिफल आधारित पद्धति किसे प्रदान नहीं करती है? तो ऑप्शंस देख लेते हैं। पहला है उत्तीर्ण या अनुत्तीर्ण के रूप में आकलन, दूसरा उन्नत और सक्रिय सीखने की प्रक्रिया, तीसरा बेहतर बेहतर गुणवत्तापूर्ण शिक्षण या चौथा एक सामान्य संदर्भ बिंदु। तो इसका जो सही उत्तर है वो है उत्तीर्ण या अनुत्तीर्ण के रूप में आकलन। तो प्रतिफल आधारित पद्धति है वो उत्तीर्ण या अनुत्तीर्ण के रूप में आकलन नहीं करती है। तो प्रश्न संख्या बीस, दक्षता मॉडल में शिक्षण की विद्यार्थी के डैश से मिलान करने के लिए योजना बनाई जाती है। तो इसके ऑप्शंस हैं, पहला विकास विकासात्मक तैयारी, दूसरा कौशल, तीसरा कक्षा या चौथा आयु। तो जो इसका सही उत्तर है वो है विकासात्मक तैयारी।
तो हमारे जो लगभग 20 प्रश्न अभी तक हो चुके हैं, लगभग 20 प्रश्न ही हमसे पूछे जाते हैं। तो इन्हीं 20 प्रश्नों में से लगभग आधे सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। हम अगले जो 20 प्रश्न हैं उनको भी यहाँ पर देख लेते हैं। तो अगर आप यहाँ पूरे 40 सवालों को यहाँ पर देखते हैं तो आप निश्चित तौर ही तौर पर ही जो सारे सवाल हैं उनके सही जवाब पा सकते हैं। तो देख लेते हैं अगले जो सवाल हैं उनको भी। और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को एक लाइक कर दें। आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है ऐसी ही और वीडियोस तैयार करने के लिए, आपकी हेल्प करने के लिए। तो जो अगर आपको इससे संबंधित कोई समस्या है या वीडियो आपको कैसा लगा तो ये आपको हमें वीडियो के जो कमेंट सेक्शन है उसमें भी बता सकते हैं। तो अगला प्रश्न है उसकी तरफ बढ़ लेते हैं। वीडियो थोड़ा सा लेंदी भी हो सकता है तो वीडियो को पूरा देखें। तो जो प्रश्न संख्या 21 है वो है कौन सा एफ एल एन का नहीं है। तो इसके जो ऑप्शंस हैं वो देख लेते हैं। शायद इस क्वेश्चन में थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है, तो इसमें क्वेश्चन हो सकता है कौन सा एफ एल एन का लक्ष्य नहीं है। तो देख लेते हैं इसके ऑप्शंस क्या हैं। पहला, बच्चों का अच्छा स्वास्थ्य और खुशहाली बनाए रखना। दूसरा, बच्चे खेलों में भाग लेते हैं। तीसरा, बच्चे प्रभावशाली संप्रेषक बनते हैं। या चौथा, बच्चे सीखने के प्रति उत्साह प्रदर्शित करते हैं और अपने आसपास के परिवेश से जोड़ते हैं। तो इसका जो सही उत्तर है वो है बच्चों का अच्छा स्वास्थ्य और खुशहाली बनाए रखना। ये एफ एल एन का लक्ष्य नहीं है। तो जो अगला प्रश्न है वो है प्रश्न संख्या 22, पोषण देखभाल का घटक नहीं है। तो जो ऑप्शंस हैं वो है जिम्मेदार देखभाल और प्रारंभिक शिक्षा के अवसर, दूसरा अच्छा स्वास्थ्य और पर्याप्त पोषण, तीसरा स्वायत्तता या चौथा सुरक्षा और बचत। तो इसका सही उत्तर है वो है स्वायत्तता। प्रश्न संख्या 23, डैश के अंत तक बच्चे सीखने के ऐसे तरीकों के आदी हो जाते हैं जो जीवन पर्यंत चलता रहता है। तो इसका ऑप्शंस हम देख लेते हैं, वो है कक्षा आठ, कक्षा तीन, कक्षा चार या कक्षा पाँच। तो इसका जो सही उत्तर है वो है कक्षा तीन। प्रश्न संख्या चौबीस, एक स्वाभाविक शिक्षार्थी के रूप में बच्चे की ज्ञान सूचित करने की क्षमता को स्वीकार करना है। तो जो इसके ऑप्शंस हैं वो है प्रश्न संख्या चौबीस के जो ऑप्शंस हैं वो है ऑप्शन एक रचनावादी पद्धति, दूसरा सहज ज्ञानवादी पद्धति, तीसरा प्रकृतिवादी पद्धति या चौथा व्यवहारवादी पद्धति। तो इसका जो सही उत्तर है वो है रचनावादी पद्धति। प्रश्न संख्या पच्चीस, प्रत्येक दक्षता को एक नंबर या कोड डैश के लिए दिया गया है। तो इसके जो ऑप्शंस हैं वो है, पहला, सीखने के प्रतिफल को क्षेत्र ढंग से व्यवस्थित करने, दूसरा, सीखने के प्रतिफल को पदानुक्रम करने, या तीसरा, सीखने के प्रतिफल को व्यवस्थित ढंग से क्रम में लगाने, या चौथा, सरल पहचान करना और संदर्भ। तो इसका जो सही उत्तर है वो है सरल पहचान और करना और संदर्भ। प्रश्न संख्या 26, भोजन में प्रोटीन, फैट और कार्बोहाइड्रेट प्रदान करते हैं। तो भोजन में ये सारी चीज़ें क्या प्रदान करते हैं हमें? तो इसके ऑप्शंस हैं स्थूल पोषक तत्व, संतुलित पोषण, प्रतिरोधक क्षमता या चौथा सूक्ष्म पोषक तत्व। तो ये है हमें इसका सही उत्तर है स्थूल पोषक तत्व। ये हमें स्थूल पोषक तत्व उपलब्ध करवाते हैं। प्रश्न संख्या 27, कौन सा दक्षता आधारित शिक्षा का प्रतिफल नहीं है? तो इसके ऑप्शंस हैं, छात्र वार्षिक परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त करते हैं, दूसरा विद्यार्थियों की रटने की प्रवृत्ति पर निर्भरता कम हो जाती है, तीसरा अबोध्यता का भार कम हो जाता है, या चौथा छात्र अपने ज्ञान का प्रयोग करने की वास्तविक स्थितियों में करते हैं। तो इसका जो सही उत्तर है वो है छात्र वार्षिक परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त करते हैं। तो ये क्या है, दक्षता आधारित शिक्षा का प्रतिफल नहीं है। प्रश्न संख्या 28, सीखने के प्रतिफलों को होना चाहिए। तो सीखने के प्रतिफल कैसे होने चाहिए? ऑप्शंस हैं अवलोकन करने और मापने योग्य, दूसरा पाठ्य पुस्तक पर आधारित, जातिगत या वैज्ञानिक। तो इसका जो सही उत्तर है वो है अवलोकन करने और मापने योग्य। अगला प्रश्न है, भोजन में पोषक तत्व विटामिन ए, आयोडीन, आयरन और जिंक प्रदान करते हैं, इसका सही उत्तर है। तो भोजन में हमें ये सारे जो पोषक तत्व हैं क्या उपलब्ध करवाते हैं? तो इसके ऑप्शंस हैं स्थूल पोषक तत्व, सूक्ष्म पोषक तत्व, प्रतिरोधक क्षमता या चौथा संतुलित पोषण। तो जो इसका सही उत्तर है वो है सूक्ष्म पोषक तत्व। प्रश्न संख्या 30, बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिनियम आरटीई एक्ट किस वर्ष पारित हुआ था? तो जो आरटीई एक्ट है वो किस वर्ष में पास किया गया था? तो देख लेते हैं इसके ऑप्शंस क्या हैं। साल उन्नीस सौ बानवे, दो हज़ार नौ, दो हज़ार दस या उन्नीस सौ छियासी। तो इसका जो सही उत्तर है वो है साल 2009 में। प्रश्न संख्या 31, संज्ञानात्मक तत्व आधारभूत पहलुओं और अंतर्वैयक्तिक गुणों के कुल योग को कहते हैं। तो इसके जो ऑप्शन है वो है दक्षता, दूसरा कौशल, तीसरा सीखने के प्रतिफल या चौथा प्रवृत्ति। तो इसका जो सही उत्तर है वो है दक्षता। प्रश्न संख्या 32, दक्षता आधारित शिक्षा प्रणाली में प्रत्येक कक्षा के लिए सीखने के प्रतिफल होते हैं। तो इसके ऑप्शंस हैं भली भांति निर्धारित और निश्चित, कक्षा अध्यापक द्वारा विकसित, परिवर्तनीय, या चौथा विद्यार्थी द्वारा विकसित। तो जो इसका सही उत्तर है वो है भली भांति निर्धारित और निश्चित। तो जो अगला प्रश्न है वो हम देख लेते हैं। गैर प्रतिक्रियात्मक शिक्षण डैश पर ध्यान केंद्रित करता है। तो इसके ऑप्शंस हैं, पहला बच्चों का सीखने के स्तर, दूसरा बच्चे की कक्षा, तीसरा बच्चे के सीखने के को सुनिश्चित किए बिना पाठ्यक्रम पूरा करने, या चौथा बच्चे की आयु। तो जो इसका सही उत्तर है वो है बच्चे के सीखने को सुनिश्चित किए बिना पाठ्यक्रम पूरा करने। तो अगला जो प्रश्न है वो है प्रश्न संख्या चौंतीस। तो यहाँ पर एल एल एन लिखा गया है, ये थोड़ा सा यहाँ पर मिसप्रिंट हुआ है, ये है एफ एल एन फ्रेमवर्क में दक्षता, ये एफ एल एन होगा यहाँ पर। तो एफ एल एन फ्रेमवर्क में दक्षताएं और सीखने के प्रतिफल प्राप्त किए गए हैं। तो इसके ऑप्शंस हैं पाठ्य पुस्तकों से, पाठों से, विषयों से या विकासात्मक लक्ष्यों से। तो इसका जो सही उत्तर है वो है विकासात्मक लक्ष्यों से। प्रश्न संख्या पैंतीस, बच्चों का अच्छा स्वास्थ्य और खुशहाली बनाना इस बात पर ध्यान केंद्रित नहीं करता। तो इसके ऑप्शंस हैं शारीरिक और गत्यात्मक विकास, दूसरा सामाजिक भावात्मक विकास, तीसरा भाषा और साक्षरता, या चौथा स्वास्थ्य, स्वच्छता और सुरक्षा। तो इसका जो सही उत्तर है वो है भाषा और साक्षरता। प्रश्न संख्या छत्तीस, संदर्भ के उपयुक्त ज्ञान कौशलों और प्रवृत्तियों के मेल को इस रूप में परिभाषित करते हैं। इसके ऑप्शंस हैं पहला प्रवृत्ति, दूसरा सीखने के प्रतिफल, तीसरा कौशल, या चौथा दक्षता। तो जो इसका सही उत्तर है वो है दक्षता। प्रश्न संख्या सैंतीस, एफ एल एन का तीसरा वर्ष इस नाम से जाना जाता है। तो इसके ऑप्शंस हैं प्री स्कूल थ्री, दूसरा किंडरगार्टन, तीसरा बाल वाटिका, या चौथा स्कूल तत्परता कार्यक्रम। तो जो एफ एल एन का तीसरा वर्ष है वो इसका सही उत्तर है बाल वाटिका के नाम से जाना जाता है। प्रश्न संख्या अड़तीस, जिस शिक्षण में बच्चों को सीखने की आवश्यकताओं को पूरा नहीं किया जाता है, केवल पाठ्यक्रम को पूरा करने पर ध्यान केंद्रित किया जाता है, उसे कहा जाता है। तो ऐसी जो पद्धति है उसे हम क्या कहेंगे? तो वह है गैर प्रतिक्रियात्मक शिक्षण, दूसरा अनुकूली शिक्षण, तीसरा प्रतिक्रियात्मक शिक्षण, या चौथा छात्र केंद्रित शिक्षण। तो इसका जो सही उत्तर है वो है गैर प्रतिक्रियात्मक शिक्षण। तो दोस्तों ये थे हमारी एफ एल एन की जो मॉड्यूल नंबर दो है, दक्षता आधारित शिक्षा की ओर बढ़ना की प्रश्नोत्तरी के कुल अड़तीस प्रश्न।
और ये है आखिरी जो प्रश्न है वो हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या उनतालीस। तो बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम का उद्देश्य आयु डैश के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा देना है। तो इसका जो ऑप्शन है वो है जीरो से आठ वर्ष, दूसरा तीन से अठारह वर्ष, तीसरा तीन से छः वर्ष या चौथा छः से चौदह वर्ष। तो इसका जो सही उत्तर है वो है छः से चौदह वर्ष। तो ये थे हमारे प्रश्न उनतालीस। आशा है कि सभी के जो उत्तर हैं वो आपको मिल गए होंगे और इनको जानकर आप अपनी जो quiz है उसको कंप्लीट कर पाएंगे। तो आशा है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपने हमारा जो चैनल है उसे भी सब्सक्राइब कर लिया होगा, वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा और दोस्तों के साथ शेयर भी कर दिया होगा। और अभी तक नहीं किया है तो फटाफट लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आगे भी ऐसी वीडियोस आप तक पहुंचाते रहें। तो फिर मिलेंगे आपसे ऐसी ही किसी एजुकेशनल वीडियो में। तब तक के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए और ऐसे ही अपना हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए और दोस्तों के साथ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए।